इस वीडियो में हम बात करेंगे cuet 2024 से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के बारे में। काफी बच्चे जिन्होंने आईसीआर cuet के साथ में ऐड हुआ उससे पहले फॉर्म भर दिया था, ठीक है, वो बच्चे सोच रहे हैं कि Correction Window ओपन होगा या नहीं होगा। अगर Correction Window ओपन होगा तो हम क्या-क्या करेक्शन कर सकते हैं। और काफी बच्चे जिन्होंने cuet का अभी तक फॉर्म नहीं भरा है और वो सोच रहे हैं कि डेट एक्सटेंड होगा या नहीं होगा। और एक सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि एग्जाम के डेट, जो cuet का exam date था वो 15 मई से शुरू हो रहा था, क्या 15 मई से ही cuet का एग्जाम होगा या फिर डेट एक्सटेंड होगी? ऐसे बहुत सारे बच्चों के डाउट हैं, उन सभी डाउट को लेके आज के इस वीडियो में चर्चा की जाएगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उनसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट डेट मैं आपको बता देता हूं कि आपको पता है कि cuet का application form है वो आपका 26 तक भरा जाएगा, ठीक है। ये देखो, ये डेट देख सकते हैं आप, जिसमें लिखा है कि आपका ऑनलाइन application form है वो 27 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है, जिसका लास्ट डेट है वो 26 मार्च है। उसके बाद में करेक्शन, Correction Window, ठीक है, वो आपका 28 और 29 मार्च, दो दिन आपका Correction Window ओपन रहेगा। काफी बच्चे ये भी सोच रहे हैं क्या इसका डेट एक्सटेंड होगा। अभी तक बहुत कम चांसेस लग रहे हैं कि डेट एक्सटेंड हो सक होगा, लेकिन हो सकता है डेट एक्सटेंड, क्योंकि अभी थोड़ा साइड में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। और डेट ज्यादा एक्सटेंड के बारे में इसलिए नहीं कह रहे हैं कि cuet का जो शेड्यूल है उसमें 15 मई से आपका एग्जाम है। तो देखो एक चीज मैं क्लियर कर देता हूं कि cuet का एग्जाम है वो 15 मई से ही होगा। जिन बच्चों को लग रहा है डेट एक्सटेंड होगा, तो डेट एक्सटेंड से रिलेटेड कोई भी आपके माइंड में ऐसे क्वेश्चन नहीं होने चाहिए कि cuet का डेट एक्सटेंड होगा, बिल्कुल नहीं होगा। आपको पता है कि cuet के डेट एक्सटेंड होने का रीजन था इलेक्शन, तो इलेक्शन कमेटी ने सीधा बोल दिया कि आप अपने एग्जाम करवाओ, हमारा कोई डेली इलेक्शन नहीं है, जिस दिन इलेक्शन होगा उस दिन एग्जाम नहीं होगा, ठीक है। तो 15 मई से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, 31 मई तक आपका एग्जाम चलेगा और जिस दिन इलेक्शन होगा उस दिन आपका एग्जाम नहीं होगा। ये चीज सब बच्चों को ध्यान में रखना है और सबके माइंड में 15 मई ही होना चाहिए, इसलिए ज्यादा नहीं कह सकते हैं कि आपका डेट एक्सटेंड होगा, ठीक है। तो जिन बच्चों ने फॉर्म अभी तक नहीं भरा है, 2-3 दिन का जो भी आपके पास में टाइम है, प्लीज जल्दी से जल्दी अपना application form है वो फिल कर दो। और जिन बच्चों ने पहले application form भरा था उनमें उन्होंने काफी यूनिवर्सिटियों को ऐड नहीं किया, एग्रीकल्चर के बच्चे हैं जिन्होंने आईसीआर को ऐड नहीं किया था, ठीक है, तो क्योंकि पहले फॉर्म भर दिया था, तो आपका जब Correction Window ओपन होगा उसमें आप यूनिवर्सिटी को ऐड कर सकते हैं, जितना आप चाहो उतना यूनिवर्सिटी को ऐड कर सकते हैं। काफी बच्चों के कुछ डॉक्यूमेंट में या फिर कि, कि, काफी बच्चों के फोटो वगैरह सही से अपलोड नहीं हुए हैं तो उनको भी Correction Window के टाइम में टाइम दिया जाएगा जिसमें आप करेक्शन कर सकते हैं। हाँ, रजिस्ट्रेशन एक बार आपने कर दिया उसमें करेक्शन नहीं होगा, बाकी जो एप्लीकेशन वाली सारी चीजें थी उनमें सारा आपका करेक्शन हो जाएगा। आपको पता है कि फॉर्म तीन स्टेप में होता है, पहला आपका रजिस्ट्रेशन है, दूसरा आपका Application form है, तीसरा आपका पेमेंट वाला है, ठीक है। तो पेमेंट वाला अगर आप ज्यादा सब्जेक्ट चूज करोगे तो पेमेंट आपको एक्स्ट्रा करना मतलब करना पड़ेगा। और जिन बच्चों ने पहले सब्जेक्ट ज्यादा भर दिए वो सोच रहे हैं अब सब्जेक्ट कम करेंगे तो पेमेंट रिफंड हो जाएगा, तो उस कंडीशन में आपका पेमेंट रिफंड नहीं होगा। एक बार पहली बार जो लग गया वो लग गया। अगर इसके अलावा आप सब्जेक्ट और ऐड करते हो तो आपको पेमेंट भी और करना पड़ेगा, ये चीज ध्यान रखना। ये आपका Correction Window ओपन होगा। Correction Window उसी साइड पे आप देख सकते हैं, ये मैंने आपको डेट बता दी। एक सेकंड में थोड़ा पीछे जाके भी आपकी क्लियर कर देता हूं सारी चीजें। हाँ एक सेकंड, ये आप देखो यहां पर देखो, यहां जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हो ऐसे ही Correction Window को, Correction Window ओपन होगा तो आपको एक लिंक दिया जाएगा जिस पे क्लिक करके आप अपना करेक्शन कर सकते हो। जैसे ही Correction Window ओपन होगा मैं आपको करेक्शन करके भी दिखा दूंगा करेक्शन कैसे करना है, क्या-क्या करेक्शन करना है, ठीक है। और एग्जाम से रिलेटेड काफी बच्चे परेशान है तो प्लीज परेशान होने की जरूरत नहीं है। और एज लिमिट CUET में वैसे 16 साल दे रखी है, एक चीज ध्यान रखना कि CUET के अंदर आपका एज लिमिट है, एक सेकंड भाई देखो, इसमें देखो CUET के अंदर आपका एज है वो 16 साल तक होना चाहिए, ठीक है। अब जो आईसीआर में जा रहे हैं, आईसीआर और एक आपका बीएचयू, इनके लिए बता देता हूं, काफी बच्चे परेशान हैं कि इनका क्या। आईसीआर ने बोला है कि आपका 31 अगस्त तक, 31 अगस्त तक आपका एज है वो 16 साल होना चाहिए, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। और जो बच्चे बीएचयू में जा रहे हैं उनके लिए 1 जुलाई तक, 1 जुलाई तक आपका एज है वो 16 साल होना चाहिए। ये बीएचयू के लिए, बाकी 16 साल इन्होंने बोला है वो आपका 1 जुलाई तक होना चाहिए, ठीक है। बाकी सारे इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आप देख, देख, मतलब देख चुके हैं, लेकिन आईसीआर में काफी बच्चे परेशान हो रहे हैं कि एज लिमिट का क्या मामला है, क्या होगा क्या नहीं। तो आपको पता है आईसीआर में हर साल 16 साल एज वाला क्राइटेरिया रहता है, और इस बार भी अच्छा किया कि आपको 31 अगस्त तक का टाइम दे दिया, तो काफी बच्चों को बेनिफिट भी मिलेगा, ठीक है। और आपके कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, प्लीज अपना प्रिपरेशन है वो अच्छे से करें। जिन बच्चों को टेस्ट सीरीज की नीड है तो वो भी कमेंट करें, जल्दी आपका टेस्ट सीरीज भी अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग, मतलब आपके exam pattern के अकॉर्डिंग टेस्ट सीरीज भी मिलेगा। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो यार इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर जरूर करना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलता हूं किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देखते रहिए YouTube channel. Thank you, thank you.